हाई, हाई मैं अकांग शामस्ती और आफ लोग देख रहे हैं भोश्पुरी बाते, भोश्पुरी बाते उंके दर्शकों के लिए मेरा धे सारा सा प्यार हूं के लिए मेरा नाम अनुश्या शर्मा है और इस फिल्म में मैं सेकेंड लीड हीरोईन की अभी नतरी की भूमिकानी भार रही हूं और बहुत खुशी है इस टीम के साथ जोग के प्रकाश हनान जी के साथ काम करने का मोका मिला ताभी फिल्म इनकी आज चुकी है और मैं खुद बिहार से हूं तो मुझे प्राउट फील होता है कि मैं भूजपूरी फिल्म का हिस्सा बनूँ इसके पहले भी मैंने एक फिल्म की अभी भूजपूरी रिलीज नहीं है और आई हम बराती बरात लेके अच्छा लगा कहानी बहुत अच्छी लगी पारिवारिक फिल्म है कास्टिंग अच्छी लगी बहुत सीनियर अच्छे अच्छे कलाकार के साथ काम करने का मौका मिल रहा है तो बहुत शुशी की बात है अभी तो सबसे पहले मुझे बताया गया है कि मैं फिल्म कर रहा हूं तो बहुत ज़्यादा अभी डिसाइड नहीं हुआ है यह मूरत के बाद हम लोग इस पर पैठेंगे फिर डिसाइड गरेंगे किस हिसाब से फिल्म की स्टोरी के उपर जो सिच्वेशन पर होगा है और तुबसे पहले जो मुझे सुन रहे हैं और देख रहे हैं सभी को मेरा नमस्याद आए इसाच बताओ तो यह मेरा लाइफ का पहला इंट्रिव्यू है तो कोई गलंती हो तो मा भी जाता हूं मैं कि इसमें मैं नेगेटिव रूल कर रहा हूं बडे निक्रस कलाकार है इस चुरम में चुरमों में देखा करता था सो भाग्य है मेरा या आज मैं ऐसे ऐसे बार्णारों को साथ बैठ कर बोलने का मोगा मिला अज और ये अज जो लुग है नहीं एक जो लव यूद है ना एक कहानी बिल्कुर अलग हुट के और इसके डिरेक्टर जी प्रकाशी है इनके साथ मेरी दूसरी फिल्म है पहले भी कर तुक हुए रानी हम होगे मी तोहाथ और इनके साथ काम करते हैं मुझे बहुत मज़ा आता है जी वी कम हसते रहते हैं कोई प्रेशर नहीं है बहुत सब्सक्राइब करते हैं और सब्सक्राइब करते हैं कि आप लोग ऐसे ही उत्साहफ पुर्वक सारे मुहरत में जाएं और सब के बैट लें मैं यह कहना चाहूंगा कि मैं जे प्रकाश शिंग इस फिल्म में जो हमारे डिरेक्टर हैं प्रकाश आनंजी उनके साथ मैंने इसके जस्ट पहले जो है भी संकी आशिक एक फिल्मों से राकिश मिस्ता के फादर का करेक्टर मैंने किया अब इस फिल्म मैं क्या करूंगा भी तरह मुझे पुछ पता नहीं है उनका इंविटेशन आया मैं हाजिर हो गया और आप लोगों से बिल्को मु करें और अशिवादब किया जो बाता है